Hello everyone, myself Simran Chaudhary and welcome to All About Agriculture with Simran. आज हम लोग अपने RabiCrops में सेकेंड सीरियल क्रॉप का सेकेंड सीरियल देखने वाले हैं, BarleyCultivation. बार्ले जिसे हम जौ भी बुलाते हैं काफ़ी जगह पे, और इसका बोटानिकल नेम है हॉर्डियम वुल्गैरी। ये फैमिली ग्रामिनेसी से बिलोंग करता है। क्रोमोसोम नंबर इसमें two N equals to fourteen होते हैं। अगर ओरिजिन की बात करें तो ये साउथ ईस्ट एशिया है, लेकिन कई जगह पे आपको इथोपिया, अब्सीसिनिया भी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप अपने क्वेश्चंस में देख लीजिएगा, दोनों एक साथ ऑप्शन में नहीं मिलेगा, या तो साउथ ईस्ट एशिया मिलेगा या आपको इथोपिया मिलेगा। ठीक है, मोस्टली आपको साउथ ईस्ट एशिया ही मिलेगा। फिर आगे बात करते हैं हम इसके, अ, एक मिनट, हाँ, सॉइल एंड क्लाइमेट के बारे में। तो सिंस ये रबी क्रॉप है इसलिए इसे कूल क्लाइमेट चाहिए होगा, कूल एंड ड्राई क्लाइमेट। लेकिन ये ना फ्रॉस्ट और हेल को टॉलरेट नहीं कर सकता। ठीक है, ये सेंसिटिव है फ्रॉस्ट और हेल के लिए। ये वार्म ड्राई वेदर चाहिए, जब अर्ली स्टेज पे होता है तब इसे कूल क्लाइमेट चाहिए होता है, वही जब ये मैच्योरिटी की तरफ मूव करने लगता है तब इसे वार्म एंड ड्राई चाहिए होता है वेदर। तो आपको जब भी रबी क्रॉप मिलेगी तो आपको एक पॉइंट कॉमन मिलेगा, वो है कूल एंड ड्राई क्लाइमेट। ठीक है, सॉइल की बात करें तो डीप लोमी सॉइल जो होती है ना वो इसके लिए फर्टाइल होती है, वो डीप लोमी फर्टाइल सॉइल जो होती है वो इसके लिए बेस्ट आइडियल मानी जाती है, जो कि ड्रेन्ड होनी चाहिए और उसकी ठीक ठाक वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होनी चाहिए। इसका पीएच जो है वो सेवन से एट तो है, वो ले एडजस्टेबल है। टॉलरेंट होता है ये सैलिनिटी को लेके, सैलिनिटी मतलब सॉल्ट टॉलरेंट होता है ये, और एल्केनिटी को लेके, लेकिन सेंसिटिव है एसिडिटी के लिए। ठीक है, थोड़ी बहुत अगर सैलिनिटी है सॉइल में आपके, मतलब वो जो लवण होता है वो ज़्यादा है तो वो टॉलरेट कर लेगा, लेकिन ये एसिडिटी के लिए सेंसिटिव होता है, मतलब पीएच जो है वो सेवन से ऊपर हो, यानी एट नाइन टेन, तो तब भी ये टॉलरेट कर लेगा, लेकिन ज़्यादा नीचे नहीं होना चाहिए। ठीक है, वरना आपकी क्रॉप जो है वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगी। फिर मेन बात करते हैं हम लोग टेम्परेचर की। तो टेम्परेचर इसमें जो है ना आपको पर्टिकुलरली ऐसा पूछा जाएगा कि what is the temperature of barley during germination या ड्यूरिंग ग्रोथ या ड्यूरिंग मैच्योरिटी। तो अगर हम जर्मिनेशन की बात करते हैं तो पच्चीस डिग्री सेल्सियस होता है। जब ग्रोथ होता है तब उसे थोड़ा सा हल्का सा कम हो जाता है टेम्परेचर, पंद्रह से बीस डिग्री सेल्सियस चाहिए होता है, और मैच्योरिटी के टाइम फिर से टेम्परेचर बढ़ता है और थर्टी डिग्री सेल्सियस चाहिए होता है। तो ये कुछ इस टाइप का ग्राफ बना। पहले टेम्परेचर पच्चीस चाहिए था, फिर ग्रोथ के लिए पंद्रह से बीस और मैच्योरिटी के टाइम फिर बढ़ के तीस। ठीक है, ये जो हमारा बार्ले होता है ये सी थ्री प्लांट होता है। हमने पढ़ा है C two cycle, C three cycle, C four cycle, Krebs cycle, in photosynthesis respiration chapters में हमने ये सब पढ़ा हुआ है अपने ट्वेल्थ क्लास के बायोलॉजी में। ठीक है, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप होती है और ये लॉन्ग डे प्लांट होती है, मतलब इसे जो है सनलाइट ड्यूरेशन ज़्यादा चाहिए होती है for proper growth and flowering.
फिर हम आगे बात करते हैं, ये आपका बार्ले देखिए ऐसे सीड दिखता है इसका। ये हम बात करते ये कुछ कुछ हमें मशरूम के जो हमारे स्पॉन्स होते हैं उसकी याद दिलाता है। फिर हम बात करते हैं सीड रेट की। तो अगर आपका इरिगेटेड एरिया है तो उसमें 80 से 100 केजी पर हेक्टेयर आपको सीड रेट चाहिए होता है। वहीं अगर रेनफेड कंडीशन है तो आपको 120 केजी पर हेक्टेयर सीड्स चाहिए होती है। सोइंग टाइम तो मिड अक्टूबर से मिड नवंबर के टाइम पे हम इसे सो कर देते हैं, ठीक है। कितने स्पेसिंग पे सो करेंगे तो 22.5 से 10 सेंटीमीटर। ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ जाता है कि what is spacing of BarleyCultivation, ठीक है। तो 22.5 से 10 सेंटीमीटर, 22 मतलब ये हम रो टू रो बता रहे हैं और प्लांट टू प्लांट, ठीक है। सोइंग डेप्थ की बात करें तो 4 से 5 सेंटीमीटर सोइंग डेप्थ रखते हैं हम लोग। फिर हम बात करते हैं वेराइटीज़। वेराइटीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने नोटिस किया होगा फील्ड क्रॉप में आ, के कंपैरिजन में रबी में मैंने थोड़ी मॉडिफिकेशंस की हैं। कैसी मॉडिफिकेशन? तो कॉम्पिटिटिव exams में जो सबसे ज़्यादा आपका देखिए सब्जेक्टिव होता है, कॉम्पिटिटिव, हम दोनों पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए पढ़ रहे हैं। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सबसे ज़्यादा जो आपसे पूछने की प्रोबेबिलिटी रहती है वो ये रहती है कि बोटानिकल नेम क्या है, फैमिली क्या है, ओरिजिन क्या है, क्रोमोसोम नंबर क्या है, सॉइल क्लाइमेट एंड टेम्परेचर क्या है। फिर उसके बाद सीड रेट सोइंग आ जाता है, सीड रेट और स्पेसिंग आ जाता है और फिर वेराइटी आता है। देन कल्टीवेशन की तरफ वो मुड़ते हैं। तो इसीलिए हमने पहले इन सब पॉइंट्स को कवर किया है वैरायटी वगैरह तक, और फिर हमने कल्टीवेशन के मेथड्स, यील्ड वगैरह देखा है, ठीक है, ताकि आपका दोनों रिस्पेक्टिव खत्म हो जाए। अगर कोई बच्चा फर्स्ट ईयर से प्रिपरेशन कर रहा है कॉम्पिटिटिव exams की AGRICULTURE के, तो उनको भी हेल्पफुल रहे, और जो लास्ट मोमेंट में कर रहा है तो उनको एक रिवीजन के तौर पे, ताकि उनका सारा फ्लैशबैक होता रहे, उन्होंने क्या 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 पढ़ा था अपने ग्रेजुएशन के टाइम पे या फिर प्रिपरेशन करते टाइम पे, और उसमें से उन्हें कितने पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं वो भी हो जाए, ठीक है। तो वैरायटीज़ की बात करते हैं तो वैरायटीज़ भी इसमें अलग अलग टाइप की होती है। जैसे नॉर्मल अगर बात कर रहे हैं हम लोग तो आर एस सिक्स है, अंबर है, आज़ाद है, रत्ना है, कर्ण सोलह, कर्ण अट्ठारह, कैलाश है, ठीक है। कुछ वैरायटीज़ जो होती है वो मोला और नेमाटोड रेजिस्टेंट होती है। ये जो मैंने ऐसे स्पेसिफिक लिखी हुई है ये इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बार्ले से अगर मोस्टली क्वेश्चन पूछा जाता है ना तो एक स्पेसिंग का क्वेश्चन है, एक ये वैरायटी का क्वेश्चन है, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा पूछने, पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, इसलिए वैरायटी आपको याद करनी भी पड़ेगी और रोज़ देखते रहिए वैरायटीज़, तभी याद हो पाएंगी, ठीक है। तो अगर मोला और नेमाटोड रेजिस्टेंट वैरायटी की बात करें तो वो है sorry Rajkiran R D three eighty seven, R D two zero five two और करण सोलह। सॉल्ट टॉलरेंट वेराइटीज़ की बात करें तो मतलब ये सैलिनिटी की जो टॉलरेंट वेराइटी होगी तो बी एल टू जिसे बिरला टू के नाम से भी जाना जाता है, और हमारी अंबर हो गई। हस्कलेस जिसमें हस्क नहीं होते हैं वो वेराइटी की बात करें तो डोलमा, करण नाइनटीन एटीन, हिमानी, करण थ्री, ठीक है। और कुछ जो स्पेसिफिक माल्ट इंडस्ट्रीज़ के लिए वैरायटी यूज़ की जाती हैं वो है हमारी R D two six six eight, R D one thirty seven and Rekha.
फिर हम बात करते हैं इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस की, कि इसका एक जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन और एक इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, दो पॉइंट्स ध्यान देंगे हम लोग। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में ये जो है हमारा जो बार्ले है वो किसमें यूज़ किया जाता है, तो बार्ले मोस्टली यूज़ किया जाता है बियर, विस्की, अल्कोहल और विनेगर बनाने में। हम बार्ले को काफ़ी ज़्यादा फर्मेंट करते हैं, उसे सड़ाते हैं, फर्मेंट करते हैं, आ, अब फर्मेंटिंग चैम्बर्स में डाल के या फिर अदर डिस्टिलेशन प्रोसेसेस के थ्रू हम इसे फर्मेंट करते हैं और फिर इसका यूज़ करते हैं बियर बनाने में, विस्की बनाने में, अल्कोहल, विनेगर बनाने में। आप हमारा जो ग्रेप्स होता है उसका भी हम यूज़ करते हैं। काफ़ी सारे फ्रूट्स हैं जिनका हम यूज़ करते हैं फर्मेंट करके उनको बियर वगैरह, विस्की वगैरह बनाने के लिए, ठीक है। अगर बात करें बार्ले में कितना प्रोटीन है, माल्ट बनाने के लिए भी इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। प्रोटीन की बात करें तो इसमें 11.5% प्रोटीन होता है जो कि एल्ब्यूमिनॉइड्स होते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स इसमें 75% होते हैं, फैट इसमें 1 से 3% होता है और फाइबर इसमें 3.9% होता है। प्रोटीन का कंटेंट ध्यान रखिएगा क्योंकि आपसे पूछ लिया जाता है कि वीट में कितना प्रोटीन है, बार्ले में कितना प्रोटीन है, ट्राइकिलेट में कितना प्रोटीन होता है, आपके राइस में कितना स्टार्च होता है, ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। जैसे हम अपने कम्युनिटी बॉक्स में क्वेश्चंस पूछ पूछ के कम्युनिटी पोल के थ्रू कवर अप कर ही रहे हैं और करते रहेंगे आगे भी, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट सीरियल्स की, तो वो है राइस, वीट, मेज़ के बाद जो है हमारा बार्ले जो है आता है इंपॉर्टेंट सीरियल के तौर पे। ये एक इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है क्योंकि इसे एनर्जी ड्रिंक्स में यूज़ किया जाता है। जो हमारा बोर्नवीटा होता है, बूस्ट है, बार्ले है, इन सब में इसका ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ये जो है ना, इससे हमारा बनता है पर्ल बार्ले। पर्ल बार्ले जो कि किडनी डिसऑर्डर को प्रिवेंट करता है, इससे माल्ट भी बनता है और जो सत्तू होता है वो भी हमारा बार्ले से ही बनता है। सत्तू पता होगा, बिहार का काफ़ी फेमस वो है, ड्रिंक है और इसे रोटी भी बनाई जाती है इसकी। इसमें क्या होता है, बार्ले, शुगर, वाटर को मिक्स करके बनाया जाता है हमारा सत्तू, ठीक है। फिर कुछ चीज़ें जैसे लुगरी कहते हैं, एक चीज़ होती है, बिस्किट्स हो गया, लुगरी हो गया, इन सबको हम बार्ले से बनाते हैं। बार्ले जो है वो किडनी में, सॉरी लीवर में कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है और किडनी में भी पर्ल बार्ले जो है वो किडनी के जितने डिसऑर्डर्स होते हैं ना उसे प्रिवेंट करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है, ठीक है। बार्ले जो है आपका वो कोलेस्ट्रॉल लेवल जो आपके लीवर में बढ़ गया उसको भी कंट्रोल करता है, साथ में जो स्टिमुलेट करता है फैटी एसिड्स जो होते हैं सिंथेसिस इन लीवर, ओके। फिर हम बात करते हैं जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की, किस तरीके से ये हमारा जो वर्ल्ड है उसमें ये डिवाइडेड है, किस तरीके का इसका डिस्ट्रीब्यूशन है। तो रशिया जो है वो इसका मेजर प्रोड्यूसर है, ठीक है। ऑल अराउंड द वर्ल्ड अगर बात करें तो रशिया जो है एक मेजर प्रोड्यूसर है।
उसके बाद रशिया के अलावा हमारा रशिया, यूरोप, एशिया, ये सब भी कुछ मेजर प्रोड्यूसर्स हैं कंट्री में। लेकिन अगर सबसे फर्स्ट बोले जो मेजर प्रोड्यूसर है वो हमारा वर्ल्ड में पूछा जाए तो रशिया है। इंडिया में यूपी जो है वो मेजर प्रोड्यूसर स्टेट है। उसके अलावा राजस्थान, एमपी, हरियाणा, पंजाब, इनमें भी काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में बार्ले प्रोड्यूस होता है। तो ये भी एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए। पहला कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बार्ले जो है वो कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, तो वो है रशिया। और दूसरा इंडिया में सबसे ज़्यादा कहाँ, किस स्टेट में प्रोड्यूस होता है, तो वो है यूपी। ठीक है, फिर अब हम आ गए कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस पे। ठीक है, कैसे हम इसकी कल्चरल प्रैक्टिसेस करेंगे। तो पहले हम फील्ड प्रिपेयर करेंगे। फील्ड प्रिपेयर करने के बाद नर्सरी प्रिपरेशन की ऐसा तो ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जहाँ पे ज़रूरत थी जैसे राइस वगैरह, वहाँ हमने उसको भी कवर किया था। तो फील्ड की प्रिपरेशन करेंगे, फिर हम देखेंगे उसमें हमें न्यूट्रिशन देना है क्या, तो न्यूट्रिशन मैनेजमेंट करेंगे। फिर उसमें हमें पानी जो देना होगा, इरिगेशन करना होगा, तो हम वाटर मैनेजमेंट करेंगे। फिर उसमें जो एक्सेसिव ग्रोथ हो जाती है अनवांटेड प्लांट्स की, जिन्हें हम वीड्स कहते हैं, उसका मैनेजमेंट करेंगे। उसको कैसे पहले ही निकाल लें, या जब वो सीडलिंग के साथ ग्रो कर गए तब निकालें, या जब वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में हो चुके हैं, यानी पोस्ट, पोस्ट हार्वेस्टिंग के टाइम पे उसको कैसे निकालें। तो इस तरीके से हम वीड मैनेजमेंट को देखेंगे और फिर हम लोग जो है हार्वेस्टिंग करके उसकी यील्ड देखा करेंगे। तो कल्चर प्रैक्टिस में क्या बोला, सबसे पहला पॉइंट फील्ड की प्रिपरेशन। तो जैसे हम लोग वीट में प्रिपेयर करते हैं सेम ऐसे ही डिस्किंग, हैरोइंग करके अच्छे से जब तक फाइन टिल्थ नहीं मिल जाती है हम फील्ड को प्रिपेयर करेंगे अच्छे से। फिर उसके बाद हम उसमें एफ I am को डालेंगे twelve ton per hectare. F I am को फील्ड की प्रिपरेशन के टाइम ही डाल देते हैं, उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू को बढ़ा देते हैं। एन पी के की रेशियो की बात करें तो it should be sixty to thirty to twenty K G per hectare. ठीक है, इसमें भी पता है आपको कुछ जगह पे आप थोड़ा सा ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। जैसे कुछ बुक्स में क्या दिया होगा ना, जैसे मैंने तो आपको एग्जैक्ट बता दिया sixty to thirty to twenty K G per hectare, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के तौर पे। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया कि इरिगेटेड लैंड में कितना एन पी के डालने की ज़रूरत होती है इन केस ऑफ बार्ले, तो sixty to thirty to twenty होगा। अगर माल्ट के लिए, रेनफेड के लिए पूछ लिया, रेनफेड कंडीशन में, तो वैल्यू चेंज होके forty to twenty to twenty हो जाती है के जी पर हेक्टेयर। और वहीं अगर माल्ट प्रोडक्शन के लिए बार्ले कितना एन पी के दिया जाता है तो वो thirty to twenty to twenty होता है के जी पर हेक्टेयर। मतलब क्या, सबसे पहला होगा हमारा नाइट्रोजन, जैसे कि अगर नॉर्मल बात करें तो नाइट्रोजन सिक्सटी के, सिक्सटी के जी per hectare, phosphorus thirty K G per hectare and आपका पोटैश ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। फिर अप्लाई करते हैं नाइट्रोजन को, जो हम अप्लाई कर रहे हैं इसमें, उसको भी स्प्लिट्स में अप्लाई करते हैं। बेसल यानी स्टार्टिंग में फिफ्टी परसेंट नाइट्रोजन देते हैं और पीक एंड आपका फॉस्फोरस एंड पोटैश देते हैं, और सेकेंड इरिगेशन, फर्स्ट इरिगेशन के टाइम में हम लोग उसका सेकेंड डोज देते हैं। मतलब नाइट्रोजन को दो पार्ट्स में बांट दिया है, पहला बेसल पे और दूसरा पहली इरिगेशन के बाद। ठीक है, पहले इरिगेशन के साथ कह दीजिए या बात कह दीजिए।
फिर आता है वाटर मैनेजमेंट। तो सबसे जो क्रिटिकल, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, पहला पॉइंट भी और दूसरा पॉइंट भी और तीसरा पॉइंट भी, ठीक है, मतलब ये पूरा ही सेक्टर। तो क्या है इसमें कि टिलरिंग, अ, सबसे क्रिटिकल स्टेज क्या होती है, अगर आपसे पूछ लेगा बार्ले में what is the critical stage in barley, तो the tillering stage is the most critical stage in cultivation of barley, ठीक है। वाटर रिक्वायरमेंट की बात करें तो टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड मिलीमीटर वाटर की इसको रिक्वायरमेंट होती है। दो से तीन इरिगेशन दिया जाता है, इसको ज़्यादा इरिगेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और क्रिटिकल स्टेजेस की बात करें तो seedling stage, tillering stage, flag leaf stage and milking stage, ये जो है इनके क्रिटिकल स्टेज होते हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा क्रिटिकल स्टेज कौन सा है, टिलरिंग। अब हम बात करेंगे वीड मैनेजमेंट की, ठीक है। वीड मैनेजमेंट तो ये थर्टी डेज तक पहले तो स्टार्टिंग के किया जाता है। अगर पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड की बात करें तो आप आइसोप्रोट्यूरन, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको बहुत जगह लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। आइसो, एक मिनट, हाँ, आइसोप्रोट्यूरॉन, तो आइसोप्रोट्यूरॉन जो है आप point seven five K G per hectare डाल सकते हैं। इसके साथ साथ आप point five K G two four D E दे सकते हैं, या अर्ली इमरजेंस में दिया जाता है, ठीक है, थ्री से फाइव लीव स्टेज पे। अगर ये तो पोस्ट इमरजेंस बोला मैंने कि अगर आपका उग गया है वीट उसके बाद, अगर प्री इमरजेंस उसके उगने से पहले देना चाहते हैं तो आप पेंडा, पेंडीमिथैलिन भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, एक के जी पर हेक्टेयर, और साथ में आपको हैंड वीडिंग भी करनी पड़ेगी एक बार। क्रॉप रोटेशन भी एक अच्छा मेथड है, क्रॉप रोटेशन कहिए या क्रॉप सिस्टम कहिए, ये भी एक अच्छा मेथड है जो कि बार्ले का किसके साथ किया जाता है, तो राइस बार्ले किया जाएगा या फिर ज्वार बार, ज्वार बार्ले किया जाएगा या बाजरा बार्ले, कॉटन बार्ले या ब्लैक ग्राम बार्ले, ये काफ़ी ज़्यादा क्रॉप रोटेशन में यूज़ किया जाता है और इससे काफ़ी ज़्यादा फायदा भी मिलता है यील्ड में हमें, ठीक है। एक साथ दो क्रॉप और उसकी भी अच्छी खासी यील्ड मिलती है, साथ में जितने भी न्यूट्रिशन है वो भी सॉइल में काफ़ी ज़्यादा रिप्लेनिश होते रहते हैं। और जैसे नाइट्रोजन तो होता ही रहता है, आप अगर आप इसमें अपने ये ग्राम्स लगा देते हैं तो, और साथ ही वीड का, का भी काफ़ी ज़्यादा मैनेजमेंट होता है, क्योंकि उन दोनों के प्रेजेंस की वजह से काफ़ी सारे वीड्स जो हैं वो प्रॉपर ग्रो नहीं कर पाते हैं, ठीक है। फिर लास्ट हमारा पॉइंट आता है हार्वेस्टिंग एंड यील्ड। तो हार्वेस्टिंग का मेथड जो है वो सेम है जैसे वीट का मेथड था ग्रेन्स के सूखने पे वगैरह। मॉइस्चर तो वही स्टोरेज के लिए हमें ten to twelve percent moisture होना चाहिए आपके उसमें वीट में, तो आप उसको स्टोर कर सकते हैं। यील्ड की बात करें तो तीन से three point five ton per hectare yield होनी चाहिए, मतलब मिलती है हमें। और वहीं अगर स्ट्रॉ के फॉर्म में बात करें तो चार से पाँच टन पर हेक्टेयर यील्ड हमें मिल जाती है। बार्ले का क्लासिफिकेशन, तो बार्ले में किस तरीके से आपके रोज हैं उसके बेसिस पे तीन टाइप से बार्ले को बांटा गया है। आपके मतलब एक तरीके से कह सकते हो उतना कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, but still we can't leave it ना।
देखना पड़ेगा हमें। तो एक हमारा है हॉर्डियम वुल्गेरे जो हमने पढ़ा, जो कि सिक्स रो बार्ले होता है, ठीक है। इसकी तीनों जो तीन स्पाइकलेट्स होती है ना, तीनों फर्टाइल होती है और ये इंडिया में कल्टीवेट किया जाता है। तो इंडिया में कौन सा कल्टीवेट होता है, तो हॉर्डियम वुल्गेरे, ठीक है। आपको ऑप्शंस में ये मिल जाएंगे तो आपको एलिमिनेट करने में आसानी होगी, ठीक है। फिर सेकेंड जो होता है हॉर्डियम डिस्टिकॉन, ये टू रोड होता है और ये इसका जो सेंट्रल स्पाइकलेट होता है ना वही सिर्फ फर्टाइल होता है, ये वर्टाइल नहीं फर्टाइल है, सॉरी। फिर थर्ड आपका आता है हॉर्डियम रेगुलरली, जो कि टू रोज होता है और ये इसका भी जो सेंट्रल वाला होता है ना सिर्फ स्पाइकलेट, वही स्पाइकलेट कह लीजिए या फ्लोरेट कह लीजिए, वही सिर्फ फर्टाइल होता है और बाकी के जो साइड्स के टू होते हैं वो इनफर्टाइल होते हैं। तो बार्ले में बस इतना ही था, ठीक है। आपका BarleyCultivation खत्म हुआ। इसके अलावा मैं आपको कुछ पॉइंट्स बोलना चाहूँगी। जैसे अगर आप इन्फ्लोरेसेंस की बात करते हैं तो बार्ले का इन्फ्लोरेसेंस जो है ना वो स्पाइक होता है या हेड भी बोल देते हैं उसको। फ्रूट टाइप की बात करें तो कैरियोप्सिस होता है बार्ले का फ्रूट टाइप। और, और कुछ पॉइंट, हाँ, तो इसके लीव्स जो हैं वो सिसाइल होते हैं। और इससे एक और पॉइंट मुझे ध्यान में आया कि आपका अगर वीट का लीफ है और बार्ले का लीफ है तो उन दोनों में कैसे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे। एक जनरल पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं दो मिनट। अगर आपका वीट का लीफ है और बार्ले का लीफ है तो आप उन दोनों में कैसे डिस्क्रिमिनेट करेंगे कि दोनों में से कौन सा कौन सा है। तो जो वीट का लीफ होता है वो डार्क ग्रीन कलर का होगा और वही जो आपका बार्ले का लीफ होगा वो लाइट ग्रीन कलर होगा। ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। जो आपका वीट का लीफ होगा उसके जो लीफ ब्लैडर्स होंगे वो छोटे-छोटे होंगे और वहीं बार्ले के लीफ ब्लैडर्स जो है वो लंबे-लंबे होंगे, ठीक है। जो वीट है उसमें ऑरिकल स्मॉलर देन बार्ले होते हैं और वहीं जो बार्ले है उसके ऑरिकल्स जो हैं वो वीट से काफ़ी ज़्यादा लार्ज होते हैं, ठीक है। ये तीन पॉइंट्स हैं जिसमें सबसे ज़्यादा एक जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया वो यही कि उसके लीफ, वीट के लीफ डार्क ग्रीन कलर के हैं और बार्ले के लीव्स जो हैं वो लाइट ग्रीन कलर के हैं, ठीक है। और वीट के छोटे होते हैं लीफ ब्लैडर्स और वही बार्ले के लंबे होते हैं वीट ब्लैडर्स। तो ये चैप्टर यहीं तक था, ये मतलब हमारा कल्टीवेशन बार्ले का ख़त्म हो गया। अब उसके बाद एक लास्ट सीरियल बचा है ट्राइकुलेट, वो ख़त्म हो जाएगा, फिर हमारा सीरियल्स ख़त्म हो जाएगा, फिर हम आगे करेंगे। तो ऐसे वीडियोस में लगे रहिए, देखते रहिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।